हलो दोस्तों मैं हूँ इशिका जैन और आप सुन रहे हैं सोल्स ट्यून एक ऐसा पॉड्कास जहां मैं पॉड्री के साथ-साथ उसका मतलब ही समझाती हूँ आज मुझे पूरे दो महीने हो गए हैं पॉड्कास स्टार्ट किये 28 जून को मैंने स्टार्ट किया था और आज 10th episode भी है so I'm feeling very happy and thank you अब सब को मेरे साथ इस journey में जुनने के लिए इतना support करने के लिए and I hope ये journey और बहुत आगे तक जाए अभी इस show का concept classic poetry है मगर मैं आगे और भी अलग-अलग creative concepts लाँँगी season 2, season 3 में so thank you for sticking with me on this journey आज का 10th episode में start करती हूँ फैज एमद फैज साब की एक नजम के साथ ये नजम वैसे काफी popular है आपने इसका title तो इतली जरूर सुना होगा बोल की लब आजाद है तेरे तो बस शुरू करती हूँ बोल की लब आजाद है तेरे बोल जबा अब तक तेरी है तेरा सुथवा जिस्म है तेरा बोल की जाँ अब तक तेरी है देख की आहनगर की दुका में तुन्ध है शोले सुर्ख है आहन खुलने लगे कुफलो के दहाने फैला हर एक जंजीर का दामन बोल ये थोड़ा वक्त बहुत है पहले बोल कि सच जिन्दा है अब तक बोल जो कुछ कहना है कहले फैस सहाब की नजम बहुत इंस्पिरेशनल है जिसमें वो हर किसी को यह इंकरेज करते हैं कि बोल कि लब आजाद है तेरी जो हमारे वोर्ड्ज है वो आजाद है वो किसी की गुलाम नहीं है बोल जबान अब तक तेरी है कि जो जबान है जो तेरी वोईस है वो तेरी है तो जो तेरे मन में है वो तू बोल किसी और का पपेट बनने की ज़रुरत नहीं है कि कोई और तुझ से कुछ बुलवाए जब की तेरा मन भी नहीं हो तो बोल जो तुझे कहना है तेरा सुत्वा जिस्म है तेरा सुत्वा यानी स्ट्रेट तो स्ट्रेट बॉडी है तेरी किसी के आगे जुकी नहीं है वो एक प्राइड के साथ स्ट्रेट बॉडी है तेरी बोल की जान अब तक तेरी है यह जो जान है वो तेरी है देख कि आहनगर की दुकान में आहनगर यानि iron smith लोहार तो इसमें एक metaphor यूज किया है बीच में देख कि लोहार की दुकान में तुन्द है शोले, सुर्ख है आहन तुन्द यानि violent, spirited शोले यानि आग, सुर्ख यानि red, आहन यानि iron तो एक सेनारियो बताया गए कि जब लोहार एक लोहे को बिघालता है तो वो कैसे पूरा रेट कलर को हो जाता है और उसमें से आग की लप्टे निकल रही होती है खुलने लगे कुफलो के दहाने कुफलो यानि लॉक्स ताले दहाने यानि माउट कि उससे तालो की मूँ भी खुलने लगे ये एक मेटफर यूज किया गया है यहाँ पे फैला हर एक जंजीर का दामन कि सारी चेंज बिखरी हुई है तालो के मूँ खुल गए है महाँ पे ल कि यही वक्त है भी तेरे पास यह नहीं कि तुझे हमेशा मौका मिलता रहेगा तो अब जैसे तालों के मूँ भी खुलने लगए हैं तो तू भी अपना मूँ खोल जिसमों जबा की मौत से पहले ये जिसम ये बॉड़ी और इस वोईस की जब मौत से पहले बोल की सच जिन्दा है अब तक अभी तक सच जिन्दा है तुझे किसी और की जूट में हां में हां मिलाने के जरुद नहीं है तू अपना सच बोल बोल जो कुछ कहना है कहले कि जो ही तेरे मन में है वो कहले किसी से डरने की या किसी के आगे घबराने की जरुरत नहीं है बेफिकर होके पूरे करच के साथ बोल की लब आजाद है तेरे कभी कभी क्या होता है कि हम कुछ बोलना चाहते हैं लेकिन वो हम बोल नहीं पाते हैं शायद हम कभी डर जाते हैं या हमें लगता है यार सामने वाले को कैसा लगेगा मैं ये नहीं कह रही है कि हम किसी को कुछ गलत बोले बट जो हमारे मन में है या हमें कभी लगता है कि हमें कोई सुनेगा भी या नहीं बट उस सबसे उपर होके हमें बोलना है क्योंकि अगर हम नहीं बोले न उस टाइम तो वो जो regret होता है कि यार बोल देना चाहिए था यार क्यों नहीं बोला वो ज़्यादा परिशान करता है बजाए उस टाइम बोलने के तो अब जैसे अभी देख लीजिए मुझे नहीं पता कि मुझे कितने लोग सुन रहे हैं शायद कोई भी नहीं सुन रहा हूँ बट मुझे जो बोलना था वो मैं बोलूँगी तो बस मैंने बोल दिया क्योंकि लब आजाद है मेरे तो आप भी बोलिये बे जजख होके बे फिक्र होके किसी को गलत नहीं बोलना बस अपने मन का सच बोलना है शुक्रिया दोस्तों मैं लोटूंगी फिर नेक्स वीक एक नई पोईटरी के साथ और जैसा कि मैं हमेशा कहती हूँ अगर आपकी कोई स्पेशल डिमांड है किसी पोईटरी की और मैं उसका मतलब समझाओ तो आप मुझे इंस्टा पे भेज सकते हैं इशिकजैन112 मेरा हैंडल है और येस प्लीज दू सब्सक्राइब और फॉलो सी यू नेक्स वीक बाबाई